तो भाईयो पहले आप इसकी पर्फॉर्मेंस देख लो बाद में इसका रेट वगएरा सब कुछ बताएंगे नमस्कार किसान भाईयो राम दोस्तों आज जो आपको वीडियो दिखाएंगे यह 265 पावर प्लस है जो इसके लोडर लगा हुआ है तो भाईयो पहले आप इसकी पर्फॉर्मेंस देख लो बाद में इसका रेट वगएरा सब कुछ बताएंगे तो भाईयो लोडर पे जो टेक्टर है यह पावर स्टेरिंग होना बहुत जुरूरी है क्योंकि फ्रेंट में बजन आ जाता है और साद्दा स्टेरिंग कटाई नहीं कर पाता है तो भाईयो 265 है तो भाईयो पहले आपको वेट दिखा देए जो वेट लगा हुआ है यह उतर भी सकता है कितने कुंटल का बेट है तो दो भाईयो पांच कुंटल वेट है पिछे अराम से उतार के अपना और काम भी कर सकते हैं वेट यह फिक्स नहीं है और दोस्तों तेर लाख रुपे का है सिस्टम और दोस्तों मेरेट में लगवाया था भाई ने यह उसको प्लेट दिखा देता हूं आपको पूरी जो लोदर लगवाना चाहते हूं तो दोस्तों ऑसराइज कंपनी है पूरी टोल फृी नमबर है यह आपको जानकारी करना चाहते हैं तो कर सक पर दोस्तों यह ब्लेड भी बढ़िया लगा रखा है आगए जो की में चीज होती है जो बॉक्त है अगली काफी बढ़िया बॉक्त है अगर फीटिंग वगएरा देख लो आप तो दोस्तों अगर हिसाब का काम है तो बढ़िया लोडर चोटा रेक्टर भी चला सकता है को और यह उपरेशनल सिस्टम यहां पर लगाया जाए है तो भाई हो यहां पर बता दूं कि कुछ मेरे जो भाई हैं वो कहते हैं कि टेक्टर सेंटर गेर नी चाहिए साइड गेर चाहिए तो दोस्तों यह सिर्फ फीटिंग के उपर बात है रेखो कितने बढ़िया आराम से म पर यहां पर देखो कितनी बढ़िया फीटिंग कर रखिया अराम से मेरा इस पर जो है अपने लीवर है इन पर आराम से हाथ आ रहा है उपरेशनल एरिये पर तो भाई हो 35 hp का यह ट्रेक्टर है और फ्रंट टायर इन्हें बदलने पड़े थे फ्रंट टायर दिखा दू मै सबसे बढ़ी सिस्टम मुझे लगा इसका कि वह यह जो बेट है इसको मुटार के भी रख सकते हैं तो भाई यो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बता देना और दोस्तों ऐसे ही टेक्टर के नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहे हैं धन्यवाद लिए